सब्सक्राइब कीजिए physics phantom चैनल को और बेल आइकन को दबाइए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए।
Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं heat मींस ऊष्मा से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगी जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से मैंने लिए हैं और ये बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में और इवन CBSE में भी इसमें से कुछ क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिले होंगे। तो ये अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा है heat, तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you. First question is, which of the following is the fastest process of heat transfer. जो आपको 4 पॉइंट में ऑप्शंस दे रखे हैं, मैं इसमें जो आंसर होगा सिर्फ उसी को समझाऊंगी, बाकी पॉइंट से आप एक बार गो थ्रू हो सकते हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है कि इन चारों प्रोसेस में से कौन सा वाला हीट ट्रांसफ़र के लिए सबसे फास्टेस्ट मोड है। तो कंडक्शन, रेडिएशन, कन्वेक्शन, ये तीनों प्रोसेस हैं हीट ट्रांसफ़र के। इसमें से जो फास्टेस्ट मोड है वो है रेडिएशन। रेडिएशन में हम जब रेडिएशन प्रोसेस होता है हीट ट्रांसफ़र का, तो उस टाइम पे जो भी मीडियम होता है, इंटरवेनिंग मीडियम होता है, उस पर heat का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। Next question is, in the earthen pot the water remains cold due to the process of. जो मिट्टी के घड़े होते हैं उनमें किस प्रोसेस की वजह से जो पानी है वो ठंडा रहता है। आप सबने मिट्टी के जो घड़े हैं वो देखे होंगे, उसमें क्या होता है, छोटे छोटे पोर्स बने हुए होते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि ऐसा क्यों, क्या प्रोसेस है या किस वजह से जो मिट्टी के घड़े हैं उनमें पानी ठंडा रहता है। तो उसका आंसर है इवेपोरेशन। इवेपोरेशन को हिंदी में कहते हैं वाष्पीकरण। Next question is, pressure cooker cooks food in lesser time because. जो प्रेशर कुकर होता है मीन्स कि जो बंद कंटेनर होते हैं उसमें जो खाना है वो जल्दी क्यों पक जाता है। तो इतना आप सबको आइडिया है कि कोई भी चीज़ अगर बंद है, वो पूरी तरीके से एयर टाइट कंटेनर है, तो उसमें क्या होता है, जो heat अंदर आ रही है वो heat वापस से उस टेम्परेचर पे उसी ऑब्जेक्ट को हीट करती रहती है, जिसकी वजह से क्या होता है वो heat बाहर नहीं निकल पाती है। ये थर्मोडायनामिक्स का एक प्रोसेस है कि सिस्टम एंड सराउंडिंग, तो उसमें आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो इसका आंसर है temperature of boiling water increases due to the high pressure. जब प्रेशर हाई होता है तो उस टाइम पे जो वाटर है उसका जो टेम्परेचर है बॉइलिंग का वो इंक्रीज कर जाता है। Next question is, in which of the following process of heat transfer no medium is required. इनमें से ऊष्मा के संचारण के किस प्रोसेस में या किस प्रक्रिया में Process of heat transfer medium is no medium is required, किसमें माध्यम की ज़रूरत नहीं होती है। सो इसका आंसर है इसका रेडिएशन। रेडिएशन पे आप पे 2 पॉइंट्स बनते हैं। फर्स्ट पॉइंट तो ये है कि रेडिएशन जो है वो हीट ट्रांसफ़र का फास्टेस्ट मेथड है and second one is radiation process में हमें मीडियम की कोई भी नीड नहीं होती है। अगर इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट आपको होता है तो आप प्लीज़ मुझसे कमेंट करके पूछिएगा और प्लीज़ कमेंट किया कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है। Next question is when a solid, liquid or gas changes from one physical state to another change is called. जब कभी भी सॉलिड, लिक्विड और गैसेस, ये आपको पता है तीनों स्टेट्स हैं मैटर की, ठीक है, या तो कोई चीज़ सॉलिड है या फिर कोई लिक्विड होती है या फिर गैशियस स्टेट में होती है। तो जब इनकी फिजिकल स्टेट मीन्स कि अगर कोई सॉलिड है और वो लिक्विड में चेंज हुआ या फिर लिक्विड गैसेस में चेंज होता है, तो वो जो स्टेट चेंज होती है उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? आंसर होगा आपका फेस चेंज। फेस चेंज का मतलब कि जो उसका चरण है उसमें बदलाव हुआ है, कि पहले वो क्या चीज़ थी, सॉलिड थी, और उसके बाद में वो किस में चेंज हो गई स्टेट में, लिक्विड में। Next question is at what temperature will the reading be the same in Celsius and Fahrenheit thermometer. ये जो इसमें टॉपिक्स हैं क्वेश्चंस में, इनके लिए मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगी। टेम्परेचर को मेजर करने के लिए कौन कौन से डिवाइसेस का यूज़ किया जाता है और ये फेजेस से रिलेटेड, स्टेट से रिलेटेड हर एक टॉपिक को हम इनिशियली पढ़ेंगे। ये जस्ट क्वेश्चंस हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको जस्ट क्वेश्चन चाहिए तो ये आपके लिए उस टाइम पे हेल्पफुल होंगे। अब क्वेश्चन है कि किस टेम्परेचर पे, at what temperature will the reading be the same, किस टेम्परेचर पे सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट थर्मोमीटर में जो रीडिंग है वो सेम होगी। तो आंसर है इसका -40 degree. Next question is which of the following is the best conductor of heat. इन जो 4 पॉइंट्स आपको गिवन हैं इनमें से कौन से वाला ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है? आंसर है सी वाटर। और आपको पता है जो सी वाटर होता है ये थोड़ा सॉल्टी भी होता है। आज के लिए जस्ट 7 क्वेश्चंस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिएगा एंड लाइक करिएगा। Thank you so much. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं heat मींस ऊष्मा से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगी जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से मैंने लिए हैं और ये बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में और इवन CBSE में भी इसमें से कुछ क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिले होंगे। तो ये अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा है heat, तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you. First question is Which of the following is the fastest process of heat transfer. जो आपको 4 पॉइंट में ऑप्शन दे रखे हैं, मैं इसमें जो आंसर होगा सिर्फ उसी को समझाऊंगी, बाकी पॉइंट से आप एक बार गो थ्रू हो सकते हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है कि इन चारों प्रोसेस में से कौन सा वाला हीट ट्रांसफ़र के लिए सबसे फास्टेस्ट मोड है। तो कंडक्शन, रेडिएशन, कन्वेक्शन, ये तीनों प्रोसेस हैं हीट ट्रांसफ़र के। इसमें से जो फास्टेस्ट मोड है वो है रेडिएशन। रेडिएशन में हम जब रेडिएशन प्रोसेस होता है हीट ट्रांसफ़र का, तो उस टाइम पे जो भी मीडियम होता है, इंटरवेनिंग मीडियम होता है, उस पर हीट का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। Next question is, in the earthen pot the water remains cold due to the process of. जो मिट्टी के घड़े होते हैं उनमें किस प्रोसेस की वजह से जो पानी है वो ठंडा रहता है। आप सबने मिट्टी के जो घड़े हैं वो देखे होंगे, उसमें क्या होता है, छोटे छोटे पोर्स बने हुए होते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि ऐसा क्यों, क्या प्रोसेस है या किस वजह से जो मिट्टी के घड़े हैं उनमें पानी ठंडा रहता है। तो उसका आंसर है इवेपोरेशन। इवेपोरेशन को हिंदी में कहते हैं वाष्पीकरण। Next question is, pressure cooker cooks food in lesser time because. जो प्रेशर कुकर होता है, मीन्स कि जो बंद कंटेनर होते हैं उसमें जो खाना है वो जल्दी क्यों पक जाता है। तो इतना आप सबको आइडिया है कि कोई भी चीज़ अगर बंद है, वो पूरी तरीके से एयर टाइट कंटेनर है, तो उसमें क्या होता है, जो हीट अंदर आ रही है वो हीट वापस से उस टेम्परेचर पे उसी ऑब्जेक्ट को हीट करती रहती है, जिसकी वजह से क्या होता है वो हीट बाहर नहीं निकल पाती है। ये थर्मोडायनामिक्स का एक प्रोसेस है कि सिस्टम एंड सराउंडिंग, तो उसमें आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो इसका आंसर है temperature of boiling water increases due to the high pressure. जब प्रेशर हाई होता है तो उस टाइम पे जो वाटर है उसका जो टेम्परेचर है बॉइलिंग का वो इंक्रीज कर जाता है। Next question is, in which of the following process of heat transfer no medium is required. इनमें से ऊष्मा के संचारण के किस प्रोसेस में या किस प्रक्रिया में process of heat transfer medium is no medium is required, किस में माध्यम की ज़रूरत नहीं होती है। सो इसका आंसर है इसका रेडिएशन। रेडिएशन पे आप पे दो पॉइंट्स बनते हैं। फर्स्ट पॉइंट तो ये है कि रेडिएशन जो है वो हीट ट्रांसफ़र का फास्टेस्ट मेथड है, and second one is radiation process में हमें मीडियम की कोई भी नीड नहीं होती है। अगर इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट आपको होता है तो आप प्लीज़ मुझसे कमेंट करके पूछिएगा, और प्लीज़ कमेंट किया कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है।
Next question is when a solid, liquid or gas changes from one physical state to another change is called. जब कभी भी सॉलिड, लिक्विड और गैसेस, ये आपको पता है तीनों स्टेट्स हैं मैटर की, ठीक है, या तो कोई चीज़ सॉलिड है या फिर कोई लिक्विड होती है या फिर गैशियस स्टेट में होती है। तो जब इनकी फिजिकल स्टेट मीन्स कि अगर कोई सॉलिड है और वो लिक्विड में चेंज हुआ या फिर लिक्विड गैसेस में चेंज होता है, तो वो जो स्टेट चेंज होती है उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? आंसर होगा आपका फेस चेंज। फेस चेंज का मतलब कि जो उसका चरण है उसमें बदलाव हुआ है, कि पहले वो क्या चीज़ थी, सॉलिड थी, और उसके बाद में वो किस में चेंज हो गई, स्टेट में, लिक्विड में। Next question is at what temperature will the reading be the same in Celsius and Fahrenheit thermometer. ये जो इसमें टॉपिक्स हैं क्वेश्चंस में, इनके लिए मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगी। टेम्परेचर को मेजर करने के लिए कौन कौन से डिवाइसेस का यूज़ किया जाता है और ये फेजेस से रिलेटेड, स्टेट से रिलेटेड हर एक टॉपिक को हम इनिशियली पढ़ेंगे। ये जस्ट क्वेश्चंस हैं, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको जस्ट क्वेश्चन चाहिए तो ये आपके लिए उस टाइम पे हेल्पफुल होंगे। अब क्वेश्चन है कि किस टेम्परेचर पे, at what temperature will the reading be the same, किस टेम्परेचर पे सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट थर्मोमीटर में जो रीडिंग है वो सेम होगी। तो आंसर है इसका -40 degree. Next question is which of the following is the best conductor of heat. इन जो 4 पॉइंट्स आपको गिवन हैं इनमें से कौन से वाला ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है? आंसर है सी वाटर। और आपको पता है जो सी वाटर होता है ये थोड़ा सॉल्टी भी होता है। आज के लिए जस्ट 7 क्वेश्चंस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिएगा एंड लाइक करिएगा। Thank you so much.